नमस्कार, मैं NewsClick में आप सबको स्वागत कर रहा हूं। मैं परंजॉय गुहा ठाकुरता और आज का चर्चा का विषय है ये फेसबुक। और फेसबुक, जब हम फेसबुक की बात करते हैं तो फेसबुक के साथ व्हाट्सएप आ जाता है, इंस्टाग्राम आ जाता है। 6 जनवरी उनका जो नियम है, अधिनियम है, प्राइवेसी नॉर्म्स यानी कि निजता का जो इनका नियम है, इनमें इन्होंने बदलाव लाया। तो ये बदलाव का असर क्या पड़ेगा जो आम उपभोक्ता जो व्हाट्सएप का इस्तेमाल करते हैं और इनका माने क्या है, मतलब क्या है, इस विषय के ऊपर चर्चा के लिए आज मेरा साथ NewsClick का संपादक प्रबीर पुरकायस्था और वो फ्री सॉफ्टवेयर मूवमेंट के मेरे साथ जुड़ा हुआ है। प्रबीर, धन्यवाद। आज का जो चर्चा का विषय है, जो 6 तारीख जनवरी महीना में भारतवर्ष में लोग सुबह उठ के चमका गया, एक अपने व्हाट्सएप में देखा कि उनका नियम और अधिनियम में बदलाव ला रहे हैं और कुछ जो जिस तरह से आपका सूचना, जो भी व्हाट्सएप का इस्तेमाल करे उनका सूचना वो और किसी लोगों से और फेसबुक के साथ उन्होंने शेयर करेंगे, इसमें लोग थोड़ा उनका सोच में बदलाव आया कि क्या कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं। व्हाट्सएप बोल रहे हैं कि इसमें कोई चिंता का विषय नहीं है, एंड टू एंड इंक्रिप्शन है। जो भी आप कह रहे हैं, आप कुछ सूचना भेज रहे हैं, टेक्स्ट मैसेज या आप वीडियो भेज रहे हैं, आप किसी के साथ बात कर रहे हैं, सब किसी और बाकी लोगों को मालूम नहीं पड़ेगा। और हमारा आपका जो मोबाइल फोन में, सेलुलर फोन में, आपका जो दूरभाष यंत्र में जो लोगों का नाम है, उनका जो एड्रेस है, हम किसी के साथ नहीं देंगे। सिर्फ अगर आप आपका डेटा को बैकअप करेंगे और आई क्लाउड में या एंड्रॉयड का कोई बैकअप सिस्टम है, तब फेसबुक के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक एक ही संस्था है, एक दूसरे के साथ सूचना दे देंगे। और व्हाट्सएप का कहना है कि जो कारोबार कर रहे हैं, जिसके पास बिजनेस अकाउंट है या जो पेमेंट कर रहे हैं, पैसा दे रहे हैं, खरीद रहे हैं, बेच रहे हैं, उनके ऊपर असर पड़ेगा और बाकी लोग के ऊपर असर नहीं पड़ेगा। तो क्यों लोग इतना घबरा गया, क्यों इतना लोग डर गए? क्योंकि ये तो सिर्फ जो खरीद रहे हैं, जो बेच रहे हैं व्हाट्सएप के माध्यम से, जो वेंडर्स कहते हैं, मर्चेंट्स कहते हैं, उनके लिए जो विज्ञापन है वो एक तरह से पर्सनलाइज कर दिया, इससे तो ज्यादा नहीं होगा।
मगर लोग कहा कि अगर आप व्हाट्सएप का इस्तेमाल कर रहे हैं और नया नया जो अधिनियम है इसके साथ अगर आप आप नहीं मानेंगे तो आप व्हाट्सएप छोड़ दीजिए। मतलब मैंडेटरी हो गया। अगर आप व्हाट्सएप इस्तेमाल करने चाहते आप उनका नया पॉलिसीज, नया नीति, नया अधिनियम मान लीजिए, नहीं तो व्हाट्सएप इस्तेमाल मत कीजिए। तो लोग बहुत चिंतित हो गए क्योंकि ये आठ तारीख फरवरी महीने का आठ तारीख से शुरू होगा। तो ये जरा प्रवीर जी सरल भाषा में आप जरा समझा दीजिए, जो आम उपभोक्ता है और भारतवर्ष में 40 करोड़ से ज्यादा, लगभग 45 करोड़ लोग आज व्हाट्सएप इस्तेमाल कर रहे हैं, उनके ऊपर क्या असर पड़ेगा?
पहली बात तो हम इसको बताना चाहेंगे आपके, हमारे दर्शकों को कि जो डेटा शेयरिंग फेसबुक और व्हाट्सएप के बीच में ये 2016 से जारी है। तो ये मत समझिएगा कि ये जो बुनियादी सवाल डेटा शेयरिंग व्हाट्सएप और फेसबुक के बीच में है, ये आज होने जा रहा है या इस अधिनियम परिवर्तन के बाद होने जा रहा है, ये 2016 से फेसबुक कर रहा है। और इसी वजह से जो फेसबुक के साथ जब उन्होंने फेसबुक जब व्हाट्सएप को खरीदा, जो व्हाट्सएप की फाउंडर्स जो थे वो ये फेसबुक तब छोड़ दिया, उनकी जॉइंट जो कारोबार था उसको छोड़ के सिग्नल ऐप को जो बनाया, इसके पीछे यही वजह था कि फेसबुक और व्हाट्सएप के बीच में डेटा शेयरिंग हो रहा है, जिसको कहते हैं मेटा डेटा शेयरिंग हो रहा है। फेसबुक सिर्फ इतना ही कह रहा है कि जो आपके जो मैसेज है वो एनक्रिप्टेड रहेगा, एंड टू एंड एनक्रिप्शन है, उसका कंटेंट हम इस्तेमाल नहीं करेंगे, ये आपके लिए आपका प्राइवेसी यहाँ तक बरकरार रहेगा। और जितने सारे और डेटा है जो कि मेटा डेटा कह सकते हैं, पर जो बेचने खरीदने के लिए वो बहुत उपयोगी है, और वही वजह है कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स इतने बड़े पैमाने पर एडवर्टाइजिंग रेवेन्यू कमाते हैं। आप जानते होंगे दुनिया के करीब करीब 50% रेवेन्यू, एड रेवेन्यू धीरे धीरे ये डिजिटल प्लेटफॉर्म्स को मिलने लगा है, और उसमें गूगल और फेसबुक सबसे बड़े, बाय फार सबसे बड़े प्लेटफॉर्म्स है जिनको ये मिल रहा है। तो वो डेटा जिसको कहते हैं कि आप किससे बात कर रहे हैं, आप क्या खरीद रहे हैं, आप कहाँ हैं, लोकेशन आपका कहाँ है, ये इस तरह के 40, 50, 60 डेटा हर वक्त फेसबुक के पास रहता है। आप कौन सा ऐप इस्तेमाल करते हैं, आपका बैटरी का ताकत कितना है, इतना तक वो आपका ट्रैक कर सकता है, करता है। फेसबुक भी करता है और व्हाट्सएप के जरिए भी ये फेसबुक करता है।
और ये प्राइवेसी की जो आप बात उठा रहे हैं, यही वजह है कि मोनोपोली कमीशन जो यूएस में है, जो वहाँ की सरकार की रेगुलेटरी स्ट्रक्चर है, जिसके तहत छियालीस स्टेट गवर्नमेंट्स और उन्होंने फ़ाइल किया है मोनोपोली के आधार पे फेसबुक के खिलाफ। तो ये जो सूट फ़ाइल किया है, इस पे उन्होंने कहा है कि प्राइवेसी के जो रूल्स थे, फेसबुक लगातार इसको डाइल्यूट किया है। जो जो इनका मोनोपोली बढ़ता गया, उसका कंपटीशन घट गया, तब उन्होंने अपना जो प्राइवेसी पॉलिसीज़ उन्होंने प्रॉमिस किया था, उन्होंने बोला था अपने सब्सक्राइबर्स को, ये हमारी प्राइवेसी पॉलिसीज़ हो गए, लगातार उसको डाइल्यूट किया है, कमज़ोर किया है। और यही वजह है कि फेसबुक एक मोनोपोली के सामने से निकलने के वजह से आम कंज्यूमर्स पे क्षति पहुँची है, क्योंकि उनकी प्राइवेसी लगातार वीकेन कर दी गई है। व्हाट्सएप का एक ही प्रॉमिस है एंड टू एंड इंक्रिप्शन और कोई चीज़ फेसबुक इसमें सीक्रेसी मेंटेन नहीं करता, वो लगातार फेसबुक इस्तेमाल करता व्हाट्सएप का डेटा और इस वक्त गूगल और फेसबुक सबसे बड़े मोनोपोलिस्ट डिजिटल प्लेटफॉर्म्स में है, इसीलिए कि उनको यूज़र डेटा से उनको बहुत बड़ा एज मिलता है, जिसके ज़रिए वो एड्स को टारगेट कर सकते हैं। आप जानते हैं, आप इसकी काफ़ी इसके बारे में लिखे हैं कि चुनाव में जो टारगेटेड एड्स होता है, फेसबुक सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल होता है और गूगल इसके बाद, या दोनों बराबर, क्योंकि वो जिस तरह से उपभोक्ता को जानते हैं, उनके यूज़र्स को जानते हैं, उनके माँ बाप की उनको उसी तरह नहीं जानते।
मैं मैं आपको रोक रहा हूँ प्रवीण जी। पहले अब हमें दो चार सवाल है और ये आप Brian Acton का नाम उल्लेख किया जो एक समय फेसबुक में था, आज वो सिग्नल का स्थापन किया। और आपने भी जो कहा कि हम दोनों शायद लोग कहेंगे हम एक ही साइड में है, कोई बात नहीं, फिर भी मेरा काम है वो शैतान का वकील, डेविल्स एडवोकेट का काम करना। तो फिर मैं बार बार घूम के वही जगह में वापस आ रहा हूँ कि इसमें नया क्या है। और व्हाट्सएप ने खुद कहा कि ये जो नया कानून जो और नया अधिनियम जो उन्होंने लागू कर रहे हैं, इसमें अंग्रेज़ी में लिखा हुआ है, when an user forwards media within a message, we store that media temporarily in an encrypted form on our servers to aid in the more efficient delivery of additional forwards. यानी कि अगर आप एक सूचना, एक संदेश को आप फॉरवर्ड कर रहे हैं तो कुछ देरों के लिए व्हाट्सएप अपने सर्वर में ये रख रहे हैं क्योंकि और बाकी लोग और भी फॉरवर्ड कर सकते हैं। उनका कहना यह है कि जो लोग whatsapp को अपना कारोबार के लिए इस्तेमाल करते हैं, अपने निजी कारोबार के लिए, कोई पैसा लेना देने के लिए, पेमेंट ट्रांजैक्शंस के लिए ले रहे हैं, उनके लिए उनका जो जो डेटा है, जो सूचना है, जो शॉपिंग डेटा है, वो आप अलग-अलग वेंडर, अलग-अलग मर्चेंट्स के साथ आप दे देंगे, क्योंकि आपका वो, जैसे आपने कहा, ये प्राइवेट हो जाएगा, आप, आप आपका जो एडवर्टाइजमेंट हो जाएगा ये पर्सनलाइज हो जाएगा। ठीक है, हम वापस चले जाते हैं। तो नया क्या है इसमें? फेसबुक का जो मैसेंजर सेवा है वो आपसे भी और भी सूचना ले लेते हैं। आपका स्वास्थ्य कैसा है, आप क्या कहाँ कहाँ जाएगा सर्चिंग किया, आप कौन सा कैस किस तरह से ब्राउजर इस्तेमाल किया, कौन सा तस्वीर, कौन सा वीडियो, कौन सा गेम आपने खेला, आपका स्वास्थ्य कैसा है, ये सारे चीज फेसबुक मैसेंजर इस्तेमाल करते हैं। तो whatsapp नहीं करते हैं, मगर whatsapp हाँ, आपका डिवाइस के जो आपका जो दूरभाष यंत्र का आईडी, आपका यूजर, आपका विज्ञापन, ये सारी डिटेल्स ले लेते हैं और आपको बताते हैं कैसा आपका रेट द कॉल, मतलब आप और किसी के साथ बात किया तो किस तरह से आप, अच्छा आपका आवाज आया नहीं आया, ये सब करते हैं। आपका अगर फोन क्रैश कर गया, अगर ईमेल है, ये सब भी वो सूचना ले लेते हैं। ये सारे चीज सिग्नल एक और ऐप है वो नहीं लेता है। टेलीग्राम जो चीन का एक ऐप है वो भी नहीं लेते हैं। वो आपका थोड़ा बहुत कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन, कॉन्टैक्ट और आपका जो यूजर का आईडी, ये सारे चीज लेते हैं। आपने जैसे कहा, एक बहुत मजेदार एक मीम मैंने पढ़ा और मेरा बीबी को बताया, गर्ल्स इफ एनी, अगर कोई मर्द, ये ये महिलाओं के, एक महिला और बाकी महिलाओं से कह रहे कि अगर आपका मर्द, आपका आदमी, आपका जन्मदिन है, मालूम है कौन सा दिन आपका जन्मदिन है, आपका जो तस्वीर है वो बचा के रखते हैं, आपका जो परिवार है, आपका जो दोस्तों है, वो क्या कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, वो एकदम बुरी तरह से समझते हैं, तो वे ये व्यक्ति कौन है? आपका हस्बैंड है, आपका पार्टनर है, आपका स्वामी है, आपका शौहर है? ना, ये Mark Zuckerberg साहब है। So the meme says, girls, if a guy remembers your birthday, knows what you enjoy, saves your pictures, understands your family and friends, this guy is not your man, he's Mark Zuckerberg. तो सचमुच क्या ये निजता का कुछ उल्लंघन हो रहा है? तो ये तो बहुत साल से चल रही है, फेसबुक जितने दिन है ऐसा कर रहा है, तो इसमें नया क्या है? और लोग क्यों अचानक इतना डर गया है कि नहीं हम whatsapp का इस्तेमाल और नहीं करेंगे, हम सिग्नल में चले जाएंगे, हम टेलीग्राम में चले जाएंगे। ये जरा आप समझा दीजिए सरल भाषा में, क्यों लोग अचानक डर गए।
नहीं, ये इसीलिए डर गए कि जो उनको मालूम नहीं था वो प्रकट हो गया। <laughs> ठीक है ना, क्योंकि उनको लगा कि शायद कोई नई चीज हम करने जा रहे हैं कि पहले व्हाट्सएप की जो हमारी डेटा थी वो शायद सुरक्षित थी। उस वक्त 2016 में उनके पास नोटिफिकेशन आया था, आप अगर ये डेटा शेयर नहीं करना चाहते हो तो इस सेटिंग में जाके आप ऑप्ट आउट करिए। और आप जानते हैं नब निन्यानबे प्रतिशत जो यूजर्स है वो न कि नोटिफिकेशन पढ़ते हैं और न कि अगर पढ़ते भी हैं उनकी काबिलियत है कि वो सेटिंग में जाके सेटिंग में ऑप्ट आउट कर पाए। जो कहते हैं कि आपके पास जब किसी भी सर्विस आप अवेल करते हैं, आप डाउनलोड करते हैं कोई भी ऐप, तो उसको पूछा जाता है लाइसेंस एग्रीमेंट पढ़िए और पढ़ के इसके बाद हाँ कीजिए। तो उस पर नॉर्मल टाइम लोगों को हाँ करने के चार से दस सेकंड होता है। इसका मतलब कोई पढ़ता नहीं है, क्योंकि कई कई बार ये दस हजार, पंद्रह हजार, तीस हजार वर्ड्स की डॉक्यूमेंट होती है और ऐसे पेचीदा भाषा में लिखी जाती है किसी को समझ में नहीं आता। तो उसमें बहुत सारे मजाकिया स्टोरीज इसमें है कि किस तरह लोग इसको साइन करते हैं, मैं उस पर नहीं जा रहा हूँ। पर हकीकत जो ये है कि ऑप्ट आउट जब व्हाट्सएप फेसबुक का मर्जर हुआ था उसका दो साल बाद ये जो ऑप्ट आउट करने की बात आई थी, ऑप्शन था, तो ज्यादातर लोगों ने इसको नहीं किया था। तभी से ये जो आज अधिनियम की अब सवाल उठा रहे हैं, तभी से डेटा शेयरिंग दोनों सर्विसेज के बीच में चल रही थी। नया क्या है? बिजनेस जो बिजनेस एप्लीकेशन, आपके बिजनेस अकाउंट जो फेसबुक चला रहा है, व्हाट्सएप में जो चल रहा है, क्योंकि उसका एक एस्टैब्लिश बेस व्हाट्सएप का है और उसके जरिए बिजनेस को वो उपलब्ध कराना चाहते हैं कि अपना धंधा व्हाट्सएप के जरिए करे। तो जो वीबो, दूसरे चाइनीज ऐप्स इस पे काफी आगे रहे हैं, जो आपका अलीबाबा, वीवो वगैरह हैं, वो बहुत सारे ट्रांजैक्शंस उनके सिर्फ फोन के माध्यम से होता है। तो यह चीज फेसबुक डुप्लीकेट करना चाहते हैं व्हाट्सएप के जरिए। इसीलिए बिजनेस एप्लीकेशंस में वो कुछ अधिनियम जो वो पहले कर चुके हैं वो यहाँ भी लाना चाहते हैं कि बिजनेस डेटा जो आप, आपका होगा वो फेसबुक एक्सेस कर पाएगा, शेयर कर पाएगा। और इसीलिए ये सवाल उठाई गई है कि इनको ऑप्ट इन करने की, ऑप्ट आउट करने की ये एक ऑप्शन देना पड़ेगा। पर सवाल मैंने जो कहा कि अगर आपकी जो रेगुलेटर्स की जो केसेस चल रही है, करीब डेढ़ महीना पहले फेसबुक फेसबुक के खिलाफ मोनोपोली एंटी मोनोपोली स्टैंड के ऊपर बहुत सारे स्टेट्स अमेरिका में, छियालीस स्टेट्स उन्होंने केस फ़ाइल की है। और उसमें उनका मुख्य सवाल बहुत सारे केसेस में यही रहा है कि आपका क्षति क्या पहुँचा है इस मोनोपोली के वजह से। अमेरिका की मोनोपोली की जो लीगल पोजीशन है इस वक्त, पहले ऐसा नहीं था। लीगल पोजीशन अब ये है कि आपको दिखाना पड़ा, पड़ेगा इस मोनोपोली की वजह से कस्टमर्स को नुकसान पहुँचा है, ये मापदंड है। और ये अगर आप नहीं दिखा सकते तो मोनोपोली बाय इटसेल्फ अपने आप में खराब नहीं माना जाएगा। तो इसीलिए उनको पॉजिटिव हार्म क्या है, नुकसान क्या है, ये दिखाने की ज़रूरत थी। तो केसेस को अगर आप देखें, वहाँ दीना श्रीनिवासन करके एक महिला है, रिसर्च करती है, उन्होंने बड़ा लंबा पेपर लिखा है इसके ऊपर, फेसबुक के ऊपर, कि फेसबुक को मुख्य जो नुकसान कंज्यूमर्स को पहुँचाया है, क्योंकि फ्री सर्विस है, कहेंगे हमने कहा कौन कैसे पहुँचा सकते नुकसान, ये प्राइवेसी सेटिंग्स की है। इन्होंने लगातार प्राइवेसी सेटिंग्स को वीकन किया है, बिना बताए बहुत सारे जगहों पे, बहुत सारी चीज़ों को धुंधला रख के, और प्राइवेसी सेटिंग्स ज्यों ज्यों इनकी मोनोपोली बढ़ती गई है, तब से इन्होंने उसको और भी शिथिल करना शुरू किया। 211 में जो गूगल प्लस आई थी और लगा था लोगों को शायद ये चैलेंज हो सकता है फेसबुक के सामने, फेसबुक के अंदरूनी डॉक्यूमेंट में भी यही उन्होंने जिक्र किया कि इस वक्त हम प्राइवेसी सेटिंग्स को कमजोर ना करें, क्योंकि गूगल प्लस हमारे सामने एक चैलेंज के रूप में है। जब तक उसको हम डिफीट नहीं कर पाते, उसको शिकस्त नहीं दे पाएँगे, तब तक हम अपना प्राइवेसी सेटिंग्स नहीं रख, नहीं बदले।
ठीक है।
और ये भी आपको बताना चाहेंगे कि जब फेसबुक शुरू हुआ था, उनका प्रॉमिस था, उनका ये वादा था कि हम प्राइवेसी आपकी लगातार बरकरार रखेंगे, और वही पॉलिसी उन्होंने धीरे धीरे बदला और वो जो उनका प्रॉमिस था उनसे वो मुकर गए।
और ठीक है प्रबीर, आपने बिल्कुल ठीक कहा। ये कुछ दिन पहले तक लोगों को मालूम भी नहीं था कि आपके सामने एक ऑप्शन है, एक चॉइस है कि आप व्हाट्सएप का इस्तेमाल कर रहे हैं, आपका जो सूचना है आप ये फेसबुक के साथ शेयर करेंगे कि नहीं। आज ये साफ हो गया कि अगर आपका 8 फरवरी तक समय है, तब तक अगर आप ये नहीं मानने के लिए तैयार हैं तो आप व्हाट्सएप का इस्तेमाल करना बंद कर दीजिए। तो ये नया एक चीज आए हैं। और एक और चीज मैं आपसे एक और सवाल करना चाहता हूँ। आप ये जो मेटा डेटा का शब्द का इस्तेमाल किया या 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 ये इसका जरा आप सरल भाषा में समझा दीजिए, क्योंकि ये सिर्फ भारतवर्ष का जो जो पैंतालीस करोड़ लोग जो व्हाट्सएप का इस्तेमाल कर रहे हैं, और व्हाट्सएप आज विश्व में लगभग 200 करोड़ लोग व्हाट्सएप का इस्तेमाल कर रहे हैं। भारतवर्ष में फेसबुक लगभग 30 करोड़ या 35 करोड़ लोग आज फेसबुक का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो इसका मतलब बहुत सारे लोग जिस तरह से सूचना आते हैं उनके पास, वितरण होते हैं, इसके ऊपर असर पड़ेगा। तो इसके ऊपर और जरा आप समझा दीजिए, उसके बाद हमें दो तीन और सवाल है आपके साथ।
देखिए, मेटा डेटा के तो बड़ा सिंपल एक्सप्लेनेशन है। है क्या? पहली बात तो है कि आप किस किस से बात करते हैं, आपके साथ जो बात करते हैं किस किस से बात करते हैं, आप जिससे बात करते हैं वो आप कहाँ से करते हैं, वो जिससे आप बात कर रहे हैं वो कहाँ पे है। तो इसके साथ साथ क्योंकि आपने ऐप डाउनलोड किया है, अगर आपने लोकेशन डेटा उसमें डिसेबल नहीं किया कर दिया तो लोकेशन हमेशा ट्रैक करता रहता है। तो इसके साथ साथ जो फेसबुक का कुछ अंदरूनी डॉक्यूमेंट्स यूके के पार्लियामेंट की कमेटी के सामने पेश की गई थी, तो उस पार्लियामेंट्री कमेटी की रिपोर्ट में जो है बड़ा दिलचस्प है, उस पर यह बताया गया कि फेसबुक एक्चुअली अपने ऐप के जरिए बहुत सारे और चीज़ों को भी मॉनिटर करता था जो किसी को बताया नहीं था, इंक्लूडिंग बैटरी परफॉर्मेंस, बैटरी की हालत क्या वो भी मॉनिटर करता था। तो ये जो खबर वो लेना चाहता था, इसका मतलब है कि उसको जो यूजर है सिर्फ उसको ही नहीं, पर जो टेक्नोलॉजी है उस फोन में उसको भी वो ट्रैक करना चाहता था। क्यों? क्योंकि वो भी ये भी देखना चाहता है था कि और कौन कौन सा ऐप इस्तेमाल कर रहा है ये व्यक्ति। वो अगर मान लीजिए फेसबुक का कॉम्पिटिटर का ऐप इस्तेमाल कर रहा है कुछ चीज में, जैसे इंस्टाग्राम की बात आई थी, इंस्टाग्राम पहले एक्वायर किया, एक्वायर किया था फेसबुक। फेसबुक लिस्ट अगर देखें करीब 60, 70, 80 कंपनियों को उन्होंने खरीद लिया है। तो कौन सा कंपनी को खरीदना है, कौन सा कंपनी को नहीं खरीदना है, वो इससे भी पता चलता है उसको कि कौन कौन सा चीज लोग देख रहे हैं और किसकी ग्राफ ऊपर जा रही है। तो उसको शायद अगर हमारा कंपटीशन लंबे अरसे के लिए ना बने तो अभी इसको खरीद लेते हैं। तो ये जो पॉलिसीज़ है, ये जासूसी की पॉलिसीज़ फ़ोन के अंदर ये कंपनी करती थी और वो प्रकाश हो चुका है। तो ये बहुत सारे चीज़ इसको मेटा डेटा कहेंगे, जासूसी का खबर कहेंगे, वो अलग बात है।
ओके।
पर जैसे बड़े आसान तरीके से कौन किसको, किसके साथ आप आदान प्रदान करते हैं अपना मैसेजेस का, ये तो एक मेटा डेटा हुआ, कहाँ से करते हैं दूसरा मेटा डेटा हुआ, आप कौन सी साइट्स पे जाते हैं तीसरा मेटा डेटा हुआ। इस तरह करते करते आपको बहुत जगह पे बहुत चीज़ें पे ले जा सकते हैं। पर ये कहते हैं कि गूगल फेसबुक कम से कम आपके बारे में 250-300 पैरामीटर जानता है, आपकी उम्र जानता है, आपका मेल है फीमेल है जानता है,
बिल्कुल बिल्कुल। आप जैसे कहा, आपको कौन सा गाना पसंद है, कौन सा संगीतकार पसंद है, कौन सा फ़िल्म पसंद है, कौन सा <laughs> कौन सा आपका जो त्योहार आप पसंद करते हैं, ये सिर्फ़ ना आपका व्यवहार,
कौन सा फिल्म स्टार पसंद है वो भी।
आपका विचारधारा क्या है, आप किस तरह आपका सोच क्या है, ये भी फेसबुक को मालूम पड़ जाता है।
तो ये मालूम पड़ता है, वो रिड्यूस कर सकते हैं। अगर ये जानते हैं तो आपको ये निष्कर्ष पे पहुँच सकते हैं व्यक्ति कैसा है, कि ये अगर ये खबरें देख रहा है, इन जगहों पे जा रहा है, तो शायद इसका रुझान ये है,
आज इनका इनका राजनीतिक विचारधारा कैसा है, वो वामपंथी है या दक्षिणपंथी है या कांग्रेस पार्टी को समर्थन करते हैं या सीपीएम को समर्थन करते हैं या बीजेपी भारतीय जनता पार्टी को समर्थन, ये भी उन्होंने अनुमान कर लेते हैं।
रूढ़िवादी है या प्रगतिशील है, ये भी।
अच्छा प्रवीण जी, आ, आपने जैसे थोड़ा पीछे चला गया, मैं भी थोड़ा पीछे जा रहा हूं। बहुत लोग को मालूम नहीं है जो फेसबुक को स्थापन किया था Mark Zuckerberg, फेसबुक को स्थापन किया उन्होंने 2004 में, या फरवरी महीना में। मतलब फेसबुक का उम्र अभी 17 साल होने वाले हैं, फिर भी Mark Zuckerberg का अपना जो संपत्ति, इनका कीमत है 100 अरब डॉलर से भी ज्यादा, और विश्व में सबसे अमीर व्यक्ति में एक है वो Mark Zuckerberg. और आपने फेसबुक और सिग्नल का एक कॉमन थ्रेड है, वो क्या है? Brian Acton. उन्होंने, हाँ, व्हाट्सएप एंड सिग्नल, हाँ, तो Brian Acton तो फेसबुक ज्वाइन किया जब फेसबुक, आपने जैसा कहा, फरवरी 2014 में 22 अरब डॉलर देके खरीद लिया।
WhatsApp का।
तो उसके थोड़े देर बाद ये Brian Acton ज्वाइन किया, मगर उनका झगड़ा हो गया Mark Zuckerberg के साथ। और किस विषय के ऊपर? ये विषय की आप जो सूचना किस तरह से इस्तेमाल करेंगे, ये सूचना आप विज्ञापन दाता को कैसे आप देंगे और कैसे आप पैसा कमाएँगे। इस दो विषय के ऊपर आज सबको मालूम है, एक्टन और जकरबार्ग जकरबार्ग के जकरबर्ग के बीच एक झगड़ा हो गया और वो सिर्फ चार साल भी नहीं काम किया, वो छोड़ दिया कंपनी। और जाने के समय वो अमीर भी बन गया, उसको बहुत पैसा मिला, साढ़े आठ सौ मिलियन या या पचासी करोड़ डॉलर उनको मिल गया Brian Acton को। दस महीना के बाद यह कैम्ब्रिज एनालिटिका का घोटाला बढ़ गया। आज एक तरह से एक्टन हंस रहे हैं, क्योंकि ये जब फेसबुक के ऊपर ये जब उनका जो नियम और अधिनियम इन्होंने बतलाया, एक हफ्ते के अंदर सिग्नल का डाउनलोड अड़तीस प्रतिशत बढ़ गया, 38% जंप इन द डाउनलोड्स। तो आप क्या देख रहे हैं, क्या अभी आपका क्या लग रहा है आने वाले दिनों में, आने वाले हफ्तों में बहुत ज्यादा से ज्यादा लोग व्हाट्सएप छोड़ के सिग्नल चले जाएंगे या टेलीग्राम चले जाएंगे? हम तो देख रहे हैं कि बहुत सारे लोग आजकल कह रहे हैं नहीं, हम व्हाट्सएप का इस्तेमाल नहीं करेंगे, हम सिर्फ सिग्नल का इस्तेमाल करेंगे, हमारा जो सूचना है, हमारा जो निजीता है और भी सुरक्षित रहेगा।
देखिए, बड़ी कंपनी होने के नाते फेसबुक के ऊपर अब बहुत लोगों का बहुत किस्म का शक है। सवाल तो ये है कि सरकारें जो हैं, चाहे अमेरिकी सरकार हो, भारत सरकार हो, फेसबुक अगर हमारा डेटा मांगता है तो क्या फेसबुक उसको नहीं देगा? ये सवाल तो सबके मन में है। और क्योंकि डेटा रखता है तो देना आसान है। तो ये सवाल सबके इस पे आ जाते हैं, क्योंकि मान लीजिए दिल्ली राइट्स में जो बात आई थी, व्हाट्सएप ग्रुप्स को उन्होंने ट्रैक किया सरकार ने, तो वहां पर फोन, एक भी फोन उस ग्रुप में से मिल जाता है, उसके जरिए सबका फोन नंबर मिल जाता है। इसके बाद लोकेशन डेटा वो फेसबुक से व्हाट्सएप ग्रुप्स की निकाल देते, उनको बोलते लोकेशन डेटा दे दो, लोकेशन डेटा मिल जाता है। तो ये जो चीजें हैं अमेरिकी सरकार भी करती है, मेरे ख्याल से बहुत सारे सरकार करते हैं। तो व्हाट्सऐप लोगों को पहली बार समझ में आया कि इसमें सुरक्षित नहीं है, क्योंकि एंड टू एंड एन्क्रिप्शन है, इसका मतलब नहीं कि ये जो है पूरी तरह से सीक्रेट हो गया है, ऐसा नहीं है। तो एक तो समझ लोगों को व्हाट्सऐप के बारे में बढ़ा है। पहले उनको लगता है शायद एक अनोखी चीज है जिसके जरिए हम पूरी तरह से इसको सीक्रेट रख सकते हैं। सिग्नल में प्राइवेसी सेटिंग्स ज्यादा है, आप उसको टेम्पररी मैसेज कर सकते हैं, तो दूसरे तरीके भी है।
और सिग्नल की इस तरह के कोई बिजनेस इंटरेस्ट नहीं है हिंदुस्तान में या तो किसी देश में, इसीलिए एक वो फाउंडेशन है, Signal is actually run by foundation, तो इसीलिए उस तरह का उनके बिजनेस इंटरेस्ट नहीं लोगों को लगता है। और कितना सुरक्षित सिग्नल है या नहीं है वो अलग बात है, क्योंकि कहते हैं कि इस पे भी सुराख हो सकते हैं। मैं इस पे जा नहीं रहा हूँ क्योंकि हमने देखे भी हैं कि इजरायली सॉफ्टवेयर कंपनी एक है जो whatsapp को फ़ोन में whatsapp के सिग्नल्स को डिकोड कर रहा था,
पेगासस पेगासस सॉफ्टवेयर
सॉफ्टवेयर, और सरकार को भेज रहा था। किस सरकार को इसके बारे में नहीं मालूम, क्योंकि वो सरकारी कंपनियों से ही सिर्फ सब सरकार से ही डील करते, किसी न किसी सरकार को भेज रहा था, ये तो हम दावे के साथ कह सकते हैं। तो ये जो चीज़ें हैं इसको देखते हुए लोगों को लग रहा है कि whatsapp से शायद सिग्नल ज़्यादा सुरक्षित है, वो सही भी है, प्राइवेसी के हिसाब से सुरक्षित ज़्यादा है whatsapp से। संपूर्ण सुरक्षित है क्या नहीं मालूम, तो वो तो सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स ही बता सकते हैं। सवाल ये है कि whatsapp को फेसबुक खरीदा क्यों था? पहली बात तो ये है कि फेसबुक को लगा कि एक बहुत बड़ा यूजर बेस हमें मिल जाएगा अगर हम whatsapp को खरीद लेते हैं। तो एक तो उसके यूजर बेस के वजह से संख्या बहुत ज्यादा है, जैसे भारतवर्ष जैसे देशों में, तो उनको ये यूजर बेस की डेटा उनको मिल जाएगा, इसीलिए उन्होंने whatsapp को खरीदा था। इसके बाद जो उनको बिजनेस अपॉर्चुनिटी लग रहा है कि ये तो एक था कि हम इस यूजर्स को फेसबुक पे भी ले आएंगे और फेसबुक पे भी इनके बारे में जानकारी ज्यादा होगा तो टारगेटेड एड ज्यादा हो सकता है। दूसरी इनकी जो प्लानिंग थी वो अब साफ हो रही है कि फेसबुक बिजनेस और फाइनेंस पे घुसना चाहता है और इसके लिए उनको लग रहा है कि whatsapp बहुत उपयोगी उपयोगी होगा, बहुत यूजफुल होगा, क्योंकि एक डायरेक्ट मैसेजिंग ऐप है, तो जितना धंधे की बात है इसको इस्तेमाल करने में फायदा होगा। ये उनका मूल उद्देश्य लगता है whatsapp को इस वक्त।
और, और प्रबीर जी, अभी हमारा वक्त खत्म हो गया, अभी हमारा वार्तालाप खत्म करने का समय आ गया। एक लाइन में आप कहेंगे जो आम उपभोक्ता है जो whatsapp का इस्तेमाल कर रहे हैं, उसको whatsapp का इस्तेमाल करना चाहिए आने वाले हफ्तों में, महीना में, या सिग्नल या और कहीं ऐप में जाना चाहिए? क्या सलाह आप देंगे?
वो डिपेंड करेगा आप किस तरह के मैसेजिंग करना चाहते हैं उस पर। इसीलिए आप अगर सुप्रभात करना चाहते हैं, न्यू ईयर ग्रीटिंग्स भेजना चाहते हैं, उस पर कोई खतरा नहीं है। जितना आपका प्राइवेसी चला गया है और कोई नए तरीके से जाने वाला नहीं है।
और अगर वो आपने स्टोर कर दिया आई क्लाउड में और, और कहीं क्लाउड में, वो तो मिल ही जाएगा आजीवन के लिए।
मान मान के चलिए मिल चुका है, तो वो घोड़ा तो आपके स्टेबल से, अस्तबल से निकल चुका है, तो उसको अब फिर रखने की, खींच के रखने की सवाल नहीं है। सवाल है कि किस वजह से आप इस्तेमाल करेंगे, हर प्लेटफॉर्म को किस नजरिए से, किस उद्देश्य से आप, आप इस्तेमाल करना चाहिए, उसको देखना पड़ेगा और इसके आधार पर ही आपको ये डिसीजन लेना पड़ेगा।
धन्यवाद प्रवीण जी, आपने सरल भाषा में NewsClick का दर्शक को ये समझा दिया कि whatsapp का जो नया जो अधिनियम है इसका माने क्या है, ये मतलब क्या है। और आप जब लोग देख रहे हैं, आप जो whatsapp का इस्तेमाल कीजिए, आप भी सोच समझ के ये whatsapp, ये एप्लीकेशन, ये सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल कीजिए। धन्यवाद आप सबको। प्रबीर पुरकायस्थ और मैं कहना चाहता हूं, आप लोग देखते रहिए NewsClick.